दोस्तों, प्रभु shri ram से जुड़े बहुत से प्रसंग आपने सुने होंगे, लेकिन ramayan में आपने nishadraj kewat के बारे में तो जरूर सुना होगा। दरअसल वनवास पर जाने के बाद प्रभु shri ram, mata sita और लक्ष्मण जी को गंगा नदी पार करनी थी। उस समय उनकी मुलाकात केवट से हुई। नदी को पार करने के लिए उन्हें nishadraj kewat की एक शर्त माननी पड़ी थी। शर्त के पूरा होने पर ही केवट ने प्रभु shri ram को नदी पार करवाई, जिसका जिक्र ramayan के ayodhya कांड में मिलता है। ram केवट को आवाज देते हुए कहते हैं, नाव किनारे ले आओ, पार जाना है। पर क्या आप जानते हैं नदी पार करवाने के लिए केवट ने कौन सी शर्त रखी थी? दरअसल shri ram ने केवट से नदी पार करवाने के लिए कहा, लेकिन केवट ने शर्त रखी कि नाव में चढ़ने से पहले उसे shri ram के चरण धोने हैं। प्रभु shri ram ने केवट की शर्त मान ली और उन्हें चरण धोने दिए। इस बात को सुनने के बाद केवट की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और पैर धोने के लिए वह एक थाल लाया और प्रभु shri ram के पैर धोए। अतः shri ram ने केवट से नाव मांगी, पर वह लाता नहीं। वह कहने लगा, मैंने तुम्हारी महिमा को जान लिया है और सब लोग कहते हैं कि तुम्हारे चरण कमल एक पत्थर को भी मनुष्य बना देते हैं। पैर धोते समय जब दूसरा पैर मिट्टी में लिपट जाता तो केवट दुखी हो गया। तब shri ram एक पैर पर खड़े हो गए। केवट प्रभु को एक पैर पर खड़ा देखकर दुखी हो गया और उनसे सिर का सहारा लेने को कहा। केवट की ये बात सुनकर भगवान ram ने केवट के सिर पर हाथ रखा तो आसमान से पुष्प की वर्षा होने लगी। प्रभु के चरणों का केवट ने अमृतपान किया और अपने परिजनों को भी करवाया और shri ram को पार ले गया। अपने चरणों को धोकर और सारे परिवार सहित स्वयं उस जल को पीकर उसने पहले अपने पितरों को भवसागर से पार कर दिया और फिर आनंदपूर्वक प्रभु श्री रामचंद्र जी को गंगा नदी पार ले गया। जब प्रभु shri ram, mata sita और लक्ष्मण जी केवट की नाव से उतरे तो प्रभु shri ram के पास केवट को देने के लिए कुछ नहीं था। तो mata sita ने अपनी अंगूठी उतारकर केवट को दे दी। भगवान ram को गंगा पार करवाने वाले केवट पूर्व जन्म में कछुआ थे। ऐसी मान्यता है कि जब धरती जलमग्न थी तब केवट का जन्म एक कछुए के रूप में हुआ था। केवट ने कछुए के रूप में कई वर्षों तक तप किया। भगवान ने उसके तप को देखते हुए उन्हें त्रेता युग में केवट का अवतार दिया और केवट के रूप में जन्म लेकर उसने अपने जीवन को धन्य बना दिया तथा उसके अपने जीवन का उद्धार कर दिया। अब ayodhya के राम मंदिर में भी केवट की प्रतिमा को स्थापित किया जाएगा।